हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Polytechnic Pathshala पर स्वागत है। आज से इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं metrology and measuring instrument subject के बारे में और उसके बेसिक उसके एमसीक्यूज के बारे में, मतलब उसके बहु उस, उस सब्जेक्ट के बहुविकल्पी प्रश्नों के बारे में जो कि आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। ये आपको और भी मदद कर सकता है अदर जेई एग्जाम्स के लिए भी। तो हम लोग क्वेश्चन के साथ साथ कुछ कॉन्सेप्ट भी, बेसिक कॉन्सेप्ट भी समझते हुए चलेंगे। यहाँ पे केवल क्वेश्चन से काम नहीं बनेगा, थोड़ा बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए। आप भी थोड़ा पढ़े रहेंगे पहले से तो अच्छा रहेगा, आपको समझने में आसानी होगा। तो पहले क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन लिखा, when a set of readings of a measurement has a wide range it indicates. Option A लिखा है हाई प्रिसीजन, ऑप्शन बी लिखा है हाई एक्यूरेसी, ऑप्शन सी लिखा है लो प्रिसीजन और ऑप्शन डी लिखा है लो एक्यूरेसी। तो सबसे पहले हम प्रिसीजन और एक्यूरेसी के बारे में जान लेते हैं। एक्चुअली में इसका क्या मतलब होता है, एक्यूरेसी और प्रिसीजन। एक्यूरेसी को हिंदी में यथार्थता कहते हैं, प्रिसीजन को परिशुद्धता या सूक्ष्मता कहते हैं। ठीक है, तो एक्यूरेसी का मतलब ये होता है कि किसी भी किसी भी मेजरमेंट का एक ट्रू वैल्यू होता है। कहने का मतलब कि एक शाफ्ट है तो हम कर, उसका बेसिक एक डायमेंशन डिफाइन करते हैं जिसको हम ट्रू वैल्यू कहते हैं या फिर नॉमिनल नॉमिनल डायमेंशन भी कहते हैं, नॉमिनल वैल्यू भी कहते हैं। जैसे कहें कि एक शाफ्ट का डायमीटर 25 mm है। ठीक है, चलिए इतना तो हो गया। और हम ये जो है आप अदर अदर बुक्स में अलग अलग तरीके से आपको मिला, इसके एग्जाम्पल के द्वारा समझाया गया होगा प्रिसीजन और एक्यूरेसी को। हम लोग एकदम सिंपल भाषा में समझते हैं। तो 25 mm क्या है हमारा शाफ्ट का डायमीटर है, मान लीजिए, उसको <clears throat> उसको हमको मेजर करना। तो जब हम मेजर करते हैं और हमारा मेजरमेंट उस 25 mm के बहुत पास आता है, लाइक कहें 25.00000001, ठीक है, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि कोई ऐसा हो 24, क्योंकि एग्जैक्ट मेजरमेंट हम कभी नहीं कर सकते, आपको पता है, 9 9 9 24.99992 ऐसे करके आ जाए। तो इसका मतलब ये भले ही एग्जैक्ट 25 नहीं लेकिन उसके बहुत करीब है। ठीक है, तो ऐसे मेजरमेंट को, ऐसे मेजर किए हुए वैल्यू को, ऐसे रीडिंग को हम एक्यूरेट रीडिंग कहेंगे। तो एक्यूरेसी से मतलब क्या है? एक्यूरेसी यानी यथार्थता से मतलब है कि कोई मान जो आप मेजर कर रहे हैं, कोई रीडिंग जो आप ले रहे हैं, वो ट्रू वैल्यू के कितना नज़दीक है। जितना ही नज़दीक होगा उतना ही एक्यूरेट कहलाएगा।
जितना ही ज़्यादा दूर होगा उतना ही एक्यूरेशन उसका वो लो एक्यूरेसी के अंतर्गत आएगा, ठीक है। और प्रिसीजन क्या होता है? प्रिसीजन समवॉट इससे डिफरेंट होता है। प्रिसीजन कभी एक वैल्यू से रिलेटेड नहीं होता है। प्रिसीजन का मतलब ही होता है कई रीडिंग्स लें और उनकी रिपीटेबिलिटी हो। कहने का मतलब आप कई बार मेजर कर रहे हैं, कोई एक वो कंडीशन, और ये, ये ध्यान रहे कि कंडीशन सेम होना चाहिए। प्रिसीजन के लिए डिफाइंड है पहले से कि एम्बिएंट एम्बिएंट कंडीशन मतलब वातावरण बाहर का जो मेजरमेंट, जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट था, ये सब क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। तो हम मेजर करते हैं तो जाहिर सी बात है हम हमेशा एक्यूरेट वैल्यू मेजर नहीं कर सकते। और मेट्रोलॉजी में हमेशा से ध्यान रखिएगा कि हमका हमारा ये मतलब नहीं होता कि 25 एम एम तो हम जैसे 25 एम एम कह दिए, नहीं, इसका मतलब ये होता है पच्चीस दशमलव zero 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 zero, मतलब कहीं भी कोई अंतर ना हो, एकदम एक्यूरेट इतना हो। तो हम कहते हैं कि मतलब, मतलब इस रेंज में हम डिस्कशन करते हैं हमेशा। यानी कि जो हमारा एक्यूरेसी होता है कह सकते हैं आप, या क्लोजनेस जो होता है वो बहुत बहुत माइनर डिफरेंस होता है। ये हमेशा ध्यान रखेंगे। जब भी हम मेट्रोलॉजी की बात करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा नहीं समझेंगे कि नहीं हमने 25 एम एम या 20 एम एम मेजर कर लिया वो हो गया, नहीं, पॉइंट के बाद दशमलव में भी कितना उसकी पॉसिबिलिटी है इसको भी कंसीडर करते हैं। तो मान लीजिए कि जब हम मेजर करते हैं, कई रीडिंग लेते हैं, 4-5 रीडिंग लेते हैं, तो मान लीजिए कोई, कोई आता है हमारे सामने 24.9992 आता है, ठीक है, कोई वैल्यू आता है 24.9991 आता है, ठीक है, कोई वैल्यू आता है 25.0000000 0 3 0 और उसके बाद 1 कर देते हैं मान लीजिए। तो ये सभी वैल्यू क्या कर रहे हैं एक दूसरे, अगर इनको देखा जाए तो इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बहुत पास में है, इनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो इन वैल्यूज़ को अगर ये बहुत ज़्यादा इनमें डिफरेंस नहीं है तीनों मेजर, तीनों रीडिंग्स में, तो ये क्या कहलाएंगे, ये ज़्यादा एक्यूरेट कहलाएंगे, ठीक है। तो एक्यूरेसी का मतलब यही होता है कि जो कई मेजरमेंट हमने लिया, मेजरमेंट का कई रीडिंग लिया, तो वो सभी रीडिंग बहुत पास में है, तो वो कहलाएंगे हाई प्रिसीजन है। जो मेजर, जो हमारा मेजरमेंट था वो बहुत हाई प्रिसीजन था, ठीक है। और अगर दूर दूर हो रीडिंग्स का, मतलब रीडिंग कहीं, अ, कहीं आपका 24.9 आ रहा है, फिर 24.02 या फिर एट नाइन आ रहा है, ऐसे कुछ कह सकते हैं, या एट जीरो आ रहा है। तो इस सब, इन सब, इन सब चीज़ों में क्या हो जा रहा है, हमारा रेंज बढ़ जा रहा है। तो जो पहले का था, देखिए सब एक कंपेरेटिव है, ऐसा नहीं करेंगे मतलब जैसे कंपैरिजन करके जो पहले हमने जो सेट ऑफ रीडिंग्स लिया हुआ था उससे वो ज़्यादा प्रिसाइज था जो अभी हम बता रहे थे दो रीडिंग्स लेके, ठीक है ना। तो इसलिए जो कि क्योंकि set of readings of a measurement had wide range, जब वाइड रेंज होगा तो जाहिर सी बात है ये क्या होगा, लो प्रिसीजन में आएगा, ठीक है। और ये कभी नहीं लो प्रिसीजन या हाई प्रिसीजन कभी नहीं डिफाइन करता कि वो एक्यूरेट भी होगा, क्योंकि प्रिसीजन का मतलब देखिए अभी हम पच्चीस एम एम मेजर कर रहे थे, हम ये भी कह सकते थे कि रीडिंग में हमारा twenty three point zero zero one हमेशा आ रहा है, चार बार मेजर कर रहे हैं चारों बार twenty three point zero zero one आ रहा है, twenty three point zero zero one आ रहा है, ठीक है ना। चार बार मेजर किए चारों बार वही है, तो प्रिसीजन तो हमारा प्रिसाइज था एकदम बिल्कुल, प्रिसीजन तो हमारा एकदम हाई प्रिसीजन में था मेजरमेंट हमारा, लेकिन एक्यूरेसी इसकी सही नहीं है क्योंकि हम जितना ट्वेंटी फाइव के करीब होगा वो उसकी एक्यूरेसी मानी जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया लो प्रिसीजन, ठीक है। अच्छा, अब अगले पर अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला है the difference between the lower and the higher value that an instrument is able to measure is called. मतलब अगर किसी कोई इंस्ट्रूमेंट है उसका एक लोअर वैल्यू होगा जो मेजर कर सकता है और एक हायर वैल्यू, मतलब सबसे कम से कम एक वैल्यू होगा जो इसको मेजर नाप सकता है और एक हायर वैल्यू होगा। तो इन दोनों का डिफरेंस आप लोग जानते हैं, सिंपली क्या कहलाता है, रेंज कहलाता है। इन दोनों के डिफरेंस को हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं। तो दूसरे का कौन सा ऑप्शन हुआ, दूसरे का भी ऑप्शन सी हुआ, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं अगले क्वेश्चन का। When determining the uncertainty for a particular measurement device the common uncertainty factors that should be included are, ठीक, यानी कह रहा है when determine the uncertainty for a particular measurement device. अब जाहिर सी बात है आप लोग बहुत ध्यान से समझिएगा, जब भी आप MMI की ज़रूरत ही क्यों पड़ा, जो MMI सब्जेक्ट है metrology and measuring instrument, इसका ज़रूरत ही क्यों पड़ा, क्योंकि हम हमेशा जब भी कोई मेजरिंग मेजरमेंट करते हैं या कोई प्रोडक्ट बनाते भी हैं, प्रोडक्ट कोई मतलब बनाते भी हैं, उसका उत्पादन भी करते हैं, तब भी हम एग्जैक्ट वैल्यू जो हम डिफाइन करते हैं वो हम कभी नहीं प्राप्त कर सकते। तो अनसर्टेनिटी हमेशा होती ही होती है, जिसको हम एरर के नाम से भी जानते हैं सिस्टमेटिकली। तो वही कह रहा है, वही अनसर्टेनिटी के पट मतलब सर्टेनिटी, वही अनसर्टेनिटी का कॉमन फैक्टर क्या हो सकता है, कॉमन रीजन क्या हो सकता है, मतलब जो कारक हैं, जो मेन कारक हैं वो कौन कौन से हैं। तो पहला कह रहा है error in the measurement technique and method, तो errors in measurement measurement technique and methods, बिल्कुल बात सही है कि हमारे मेजरमेंट टेक्निक और मेथड में भी गलती हो सकती है, ठीक है। आप कोई भी टेक्निक लेके मतलब कोई भी एग्जांपल लेके समझ सकते हैं, ठीक है। हम उसमें आगे ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे, आप कोई टेक्निक लेके समझ सकते हैं कि क्या बात कहा कहा जा रहा है। उसके बाद random variability of measurement process. अब कोई भी मेजरमेंट प्रोसेस में एक रैंडम वेरिएबिलिटी होती है, रैंडमनेस आता है क्योंकि एम्बिएंट कंडीशन चेंज होता है, बदलता रहता है, टेम्परेचर बदलना, प्रेशर बदलना, बाहर का वातावरण का चेंज होना, ये सब एक तरह से रैंडम वेरिएबिलिटी रैंडमनेस में आते हैं कि रैंडम ये ये सब चीज़ें मतलब इनके कारण जो अनसर्टेनिटी आता है वो रैंडम हो गया, ठीक है। फिर टेक्नीशियन एरर, टेक्नीशियन का भी टेक्नीशियन भी गलती कर सकता है, जो मेजर करने वाला टेक्नीशियन है, जो मेजर कर रहा है उसको टेक्नीशियन हम कर रहे हैं यहाँ पे, तो वो उसके भी मतलब मेजरमेंट में मतलब मेजर करने में गलती हो सकती है, उसके द्वारा भी गलती हो सकती है। तो इस तरह से देखा जाए तो ऊपर के तीनों ऑप्शन जो है हमको सही लग रहे हैं, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो डी होगा, ऑल ऑफ these, ठीक है। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अगला है the aim of calibration is to, जो <clears throat> कैलिब्रेशन का एम है वो क्या होता है? Meet customer requirement, detect deterioration deteri deterioration of accuracy, या comply with ISO 9000 standard requirements, या फिर प्रिसाइज मेजरमेंट प्रोसीजर। तो कैलिब्रेशन का मतलब हम समझ लेते हैं, सिंपल भाषा में यहाँ पे हम समझाते हैं। देखिए देखिए कैलिब्रेशन का ये मतलब होता है जब भी हम कोई मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं तो हम पहले क्या करते हैं, स्केल का कोई कंपैरिजन कर देते हैं। स्केल के कंपैरिजन से हम बनाते हैं कि जैसे कोई डिस्प्लेसमेंट हो गया, कोई भी समझ सकते हैं। जैसे आप एक एक प्रेशर गेज का एग्जांपल ले सकते हैं। जब उस पर उसके मतलब जो नाली होता है, जब हम ट्यूब में लगाते हैं तो उस पर एक फोर्स लगता है, उसके कारण जो है उसमें कुछ डिस्प्लेसमेंट होता है, उसमें बेलो लगा होगा या कोई भी डायफ्राम लगा होगा, तो उससे क्या होता है, फिर एक नीडल जो लगा होता है, जो इंडिकेटर होता है, वो क्या करता है, मूव करता है। तो वो मूव करता है तो वो वो मूव करके ही बताता है कि कितना जो है उसमें हमारा रिलेशन एक होता है, सेट होता है, क्योंकि हमको पता होता है क्या कोई फार्मूला, कोई भी फार्मूला जो लागू होता है, लागू करके वहाँ पे हम बता देते हैं कि इतना रिलेशन है। तो अगर इतना डिस्प्लेसमेंट होगा, यानी बिलो का, बिलो जो आप पढ़े होंगे तो कई टाइप के होते हैं, या फिर एक जो इलिप्टिकल टाइप जो होता है, जो एक्चुअली में जो प्रेशर गेज होता है उसमें इलेक्ट्रिकल एक ट्यूब होता है, सॉरी इलिप्टिकल एक ट्यूब होता है, इलिप्टिकल क्रॉस सेक्शन का, वो फैलता सिकुड़ता है, तो उस फै, उसके फैलने सिकुड़ने से इंडिकेटर भी मूव करता है। तो अब कुछ समय बाद जब जैसे ही मान लीजिए कुछ बहुत दिन तक काम कर चुका जब, तो उसमें जाहिर सी बात है क्योंकि मैकेनिकल कंपोनेंट्स लगे हुए हैं तो उसमें फ्रिक्शन के कारण और भी चीज़ों के कारण या फिर एम्बिएंट कंडीशन चेंज होने के कारण उसमें ज़रूर कुछ ना कुछ डिफेक्ट आ गया होगा। तो उस डिफेक्ट को सही करना ही, उस डिफेक्ट को निकालना और उसको सही करना, एक्यूरेट बनाना ही क्या कहलाता है, हमारा कैलिब्रेशन कहलाता है। तो इस तरह से हम कहें aim of calibration is to, तो कैलिब्रेशन का एम क्या होता है, to detect deterioration of accuracy, यानी एक्यूरेसी में कितना डिटोरिएशन हुआ है, यानी कितना भिन्नता आया है, उसको डिटेक्ट करना और सही भी करना होता है कैलिब्रेशन का एम। ठीक है, अच्छा अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following defines parallax error. Parallax का मतलब होता है लंबन, एरर का मतलब आप लोग जानते हैं त्रुटि। तो लंबन त्रुटि के बारे में बात कर रहा है कि कौन सा जो है निम्न में से कौन सा लंबन त्रुटि को बताता है, लंबन त्रुटि को डिफाइन करता है। तो ए ऑप्शन है same as observational error, B है apparent shift of of an object when position of the observer is altered, C है error caused by distance between the scale and the measure feature, और डी है mean mean of the value of measurement when the object is observed from the right and left, right and from the left. देखिए पैरेलैक्स एरर क्या होता है, लंबन त्रुटि क्या होता है। देखिए जब हम जैसे मान लीजिए मीटर स्केल है, हम उससे कुछ मेजर कर रहे हैं, तो जब हम एकदम जो एक स्केल पर जो खाने बने हुए हैं, ठीक है, उनको इनग्रेव्ड लाइंस भी कहते हैं, मतलब उनको खींचा हुआ या उसको क्या कहते हैं गहराई से उस पर बनाया हुआ लाइंस भी कहते हैं। तो अगर वो लाइन उन लाइंस के परपेंडिकुलर एकदम हम देखते हैं, एकदम ऊपर से देखते हैं, यानी नॉर्मल देखते हैं, तो हमारे तो कोई एरर नहीं आता है। लेकिन जब किसी एंगल पर देखते हैं तो हमारे देखने में क्या हो जाता है, एक डिफरेंस आ जाता है। वहाँ पे जो स्केल है, पैमाना है, और जो एक्चुअल में मेजर करने के लिए जो वर्क पीस है कह सकते हैं या फिर कोई भी चीज़ है, उसमें क्या हो जाएगा, उसके मतलब अलाइनमेंट में दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि अलाइनमेंट नहीं हो पाएगा ना, जब ऊपर से देखेंगे तभी अलाइन हो पाएंगे पॉइंट उसके स्केल के और वर्क मेजर किए जाने वाले वर्क पीस के। तो यहाँ पे अलाइनमेंट नहीं होने के कारण क्या हो जाता है, तिरछा जब जब मतलब देखते हैं किसी एंगल पर देखते हैं, तो उसी को हम लोग पैरेलैक्स एरर बोलते हैं या फिर लंबन त्रुटि बोलते हैं। तो यहाँ पर वही बात है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही होता है कि apparent shift of an object when the position of observer is alter altered. तो अपरेंट शिफ्ट हो जाता है ऑब्जेक्ट में, क्या हो जाता है, एक शिफ्टिंग दिखता है। अब जब ऑब्जर्वर दूसरे एंगल से देखता है तो उसको थोड़ा ऑब्जेक्ट क्या देखता है, शिफ्ट हो गया हुआ दिखता है। तो ये वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है the best way to eliminate parallax error is to. अब ये सबसे मतलब ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम बेस्ट वे क्या है कि जिससे कि पैरेलैक्स एरर को यानी लंबन त्रुटि को हम एलिमिनेट कर सकते हैं। तो हम क्या कर देते हैं, पीछे एक मिरर लगा देते हैं। हम आपको बताते हैं पीछे हम क्या कर देते हैं, मिरर लगा देते हैं। और उसका क्या मतलब है कि जब हमको पता है, जब स्केल, मान लीजिए स्केल के पीछे हम मिरर लगा रहे हैं, तो जब स्केल या फिर कहिए इंडिकेटर है उसके पीछे जब हम मिरर लगा रहे हैं तो जो इंडिकेटर का जब इक्वल साइज का जब इमेज बनेगा उसमें मिरर में, तब हम जान जाएंगे कि हम एकदम परपेंडिकुलर देख रहे हैं या नॉर्मली देख रहे हैं। अगर किसी एंगल पर देखेंगे तो हमको दिखेगा, साफ साफ पता चलेगा कि उसके साइज में डिफरेंस हमको दिख रहा है। तो जैसे ही साइज में डिफरेंस दिखेगा तो हमको पता चल जाएगा हमने पैरेलल हम जो है क्या कर रहे हैं, एक एरर कर रहे हैं। लेकिन साइज में कोई डिफरेंस नहीं दिखेगा तो हम, हम जान जाएंगे कि एरर नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए जो आ, वे जो बेस्ट वे होता है वो पैरेलैक्स एरर को एलिमिनेट करने का यानी ख़त्म करने का, लंबन त्रुटि को, वो क्या करिए, behind the read out pointer, जो रीड आउट पॉइंटर है या फिर इंडिकेटर है उसके पीछे क्या करिए, एक मिरर लगा दीजिए, ठीक है। एक प्लेन मिरर की बात करेंगे यहाँ पे, कोई और मिरर मत लगा दीजिएगा, नहीं तो सब जो है गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। प्लेन मिरर, क्योंकि प्लेन मिरर ही होता है जो बराबर जो है साइज का इमेज इमेज फॉर्मेशन करता है, इक्वल साइज का, ठीक है, और सीधा इमेज फॉर्मेशन करता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which of the following errors is eliminated or minimized by zero setting adjustment on a dial indicator. तो कह रहा है कि which of the following error is eliminated or minimized by zero setting adjustment on a dial indicator. तो जो ये एक तरह से जो जीरो एरर, जो शून्यांक त्रुटि होता है उसकी बात किया जा रहा है, ठीक है। तो ये जो है <clears throat> जीरो को मतलब जीरो सेटिंग एडजस्टमेंट क्या होता है, एक इनहेरेंट एरर होता है उसका, एक उस जो कोई भी मान लीजिए जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है उसका एक इनहेरेंट मतलब उसका उसके साथ ही बना हुआ एरर होता है, ठीक है ना। तो वो हमेशा आता है, जैसे आप लोग देखते हैं वर्नियर कैलिपर्स, अगर आगे पढ़े होंगे तो वर्नियर वर्नियर कैलिपर्स है, स्क्रू गेज है, स्क्रू गेज मतलब माइक्रोमीटर, जो उसी का प्रिंसिपल, स्क्रू गेज का प्रिंसिपल लगा के माइक्रोमीटर बनाया जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, सेवन का बी हो जाएगा, ठीक है, इनहेरेंट एरर। चलिए आगे बढ़ते हैं। The best standard characteristic when calibrating an instrument for production inspection is.
तो कह रहा है the best in standard characteristic when calibrating an instrument for production inspection, यानी कि बेस्ट स्टैंडर्ड कैरेक्टरिस्टिक क्या है जब हम एक इंस्ट्रूमेंट को प्रोडक्शन इंस्पेक्शन के लिए कैलिब्रेट करते हैं तो बेस्ट स्टैंडर्ड क्या है, कितना अच्छा स्टैंडर्ड होना चाहिए। तो जो स्टैंडर्ड हमारा होना चाहिए वो होना चाहिए टेन टाइम्स द एक्यूरेसी, ठीक है, एक्यूरेसी का टेन टाइम्स होना चाहिए स्टैंडर्ड हमारा, ठीक है, इतना स्टैंडर्ड होना चाहिए अगर प्रोडक्शन इंस्पेक्शन के लिए हम यूज करने जा रहे हैं इंस्ट्रूमेंट को। तो यानी कि जब प्रोडक्शन हो रहा है और उसमें जो है इंस्पेक्शन हमको करना है तो जो स्टैंडर्ड कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए वो टेन टाइम्स द एक्यूरेसी होना चाहिए, एक्यूरेसी के दस गुना होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले आगे बढ़ते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है interpretation of repeated measurement result on the same feature is considered the instruments. अब देखिए वही बात आ गया, कह रहा है interpretation of repeated measurements results on the same feature is considered the instruments, यानी क्या कि रिपीटेड मेजरमेंट्स है, ठीक है, तो रिपीटेड अगर कोई रिपीटेड मेजरमेंट है उसके बारे में अगर करें results on the same feature, एक ही फीचर पर रिजल्ट अगर हो रहा है उसका मतलब रिजल्ट जो है वो सेम फीचर पर है। कहने का मतलब कि <clears throat> कोई मेजरमेंट बार बार आप रिपीट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या कर रहा है एक ही जगह जाके वो रुक रहा है, उसका या रिजल्ट जो आ रहा है वो एक ही जगह आ रहा है। कहने का मतलब पच्चीस दशमलव चार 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 आप कर रहे हैं तो पच्चीस दशमलव चार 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 ही बार बार आ रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इंस्ट्रूमेंट का प्रिसीजन कहेंगे। क्या कहेंगे, प्रिसीजन कहेंगे, ठीक है, बी वाला ऑप्शन सही होगा यहाँ पे। अच्छा अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। When a steel rule is used which of the following is the source of measurement uncertainty. कह रहा है कि जब एक स्टील रूल स्टील रूल को यूज किया जाता है, ठीक है, तो निम्न में से कौन सा जो है मेजरमेंट में अनसर्टेनिटी का सोर्स है, यानी कारण है, स्रोत है। यानी एक स्टील रूल को जब हम यूज करते हैं, स्टील रूल जो हम लोग नॉर्मली यूज करते हैं, ठीक है, जो मेजर करने के लिए, तो उसमें कह रहा है कि निम्न में से कौन सा जो मेन सोर्स है जो मेजरमेंट में अनसर्टेनिटी लाएगा, यानी कि त्रुटि लाएगा, ठीक है।
तो इसमें है पहला इनहेरेंट इंस्ट्रूमेंट एरर, दूसरा है पहला इनहेरेंट इंस्ट्रूमेंट एरर, दूसरा है टेम्परेचर एरर, ठीक है, उसी में sorry inherent instrument error, temperature error and manipulative error. Manipulative error का मतलब जो आदमी जो है, जो वहाँ पे काम करने वाला है, जो मेजर करने वाला है, उसके द्वारा जो एरर हो रहा है। फिर बी है attachment error, error, manipulative error and temperature error. C है attachment error, bias and inherent instrument error. D है inherent instrument error, manipulative error and observational error, ठीक है। तो यहाँ पे टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है स्टील रूल पर। तो जो एक्चुअल में जो हमारा जो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है, जो मेन सोर्स है, वो है इनहेरेंट इंस्ट्रूमेंट एरर, यानी कहने का मतलब इंस्ट्रूमेंट में ही गलती है, क्योंकि जब हम उसको एक स्टैंडर्ड, क्योंकि आप जानते हैं स्टैंडर्ड जो है वो बनाए गए हैं, हर, हर यूनिट के, हर मेजरमेंट के यूनिट के एक स्टैंडर्ड बनाया गया, उस स्टैंडर्ड से जब कंपेयर करके इसको बनाया गया होगा स्टील रूल जो आपके पास है, ठीक है, उसमें एक कोई अगर कुछ गड़बड़ी हुआ होगा कंपैरिजन में, तो उसमें जो एरर होगा वो इनहेरेंट है, वो तो जाएगा नहीं। जिसे अभी शून्यांक त्रुटि की बात करें वो क्या है, इनहेरेंट है, कि वो जाने वाला नहीं है, क्योंकि वो बनाते वक्त ही गलती हो गया था, बनाते वक्त ही जीरो जो होना चाहिए वो जीरो नहीं होके जीरो से कहीं इधर उधर हो गया था। जैसे शून्यांक त्रुटि की बात करें, जीरो जो एरर की बात करें, ठीक है, तो इनहेरेंट इंस्ट्रूमेंट एरर हो गया, मैनिपुलेटिव एरर हो गया, यानी जो हम लोग कर रहे हैं, जो कोई मेजर करने वाला है वो उससे गलती हो रहा है। फिर ऑब्जर्वेशनल एरर, अब ऑब्जर्वेशन में भी गलती हो सकता है, जैसे कि पैरेलैक्स हो सकता है, ठीक है, पैरेलैक्स एरर के टाइप का हो सकता है, तो इसका ऑप्शन हो गया डी। ग्यारहवें की बात करते हैं, accuracy is defined as a measure of how often an experimental, option A है a measure of how often an experimental value can be repeated, B है the closeness of measured value of the real value, C है the number of significant figures used in a measurement, D है नन ऑफ this. तो एक्यूरेसी क्या होगा? Accuracy is defined as a measure of how often an experimental can be repeated. तो जहाँ रिपीटेड आ गया, रिपीटेड का मतलब एक्यूरेसी से मतलब नहीं है, रिपीटेड आ गया इसका मतलब प्रिसीजन से मतलब है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही है? करेक्ट ऑप्शन बी वाला, the closeness of measured value to the real value, यानी कितना क्लोज है वो एक्यूरेसी को डिफाइन करता है। क्लोजनेस, जो मेजर्ड वैल्यू है, यानी जो हमने मेजर किया अभी, वो ट्रू वैल्यू से जितना क्लोज रहेगा उतना ही उसका ज़्यादा एक्यूरेसी होगा, हमारे मेजरमेंट का जो हम मेजरमेंट कर रहे हैं उसका एक्यूरेसी ज़्यादा होगा। ठीक है, बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं। ठीक है, conformity of a physical quantity to the national standard of measurement is known as, तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रेसिबिलिटी। क्या बोलते हैं? ट्रेसिबिलिटी। ठीक है, एक डिफिनेशन की तरह, ये डिफिनेशन की तरह आप याद कर लेंगे इसको। Conformity of a physical quantity to the national standard of measurement is known as traceability. यानी कि कि फिजिकल क्वांटिटी का जो national national standard of measurement के साथ जो जो नेशनल स्टैंडर्ड ऑफ मेजरमेंट दिया गया उससे मेल जोल खाता हुआ है कि नहीं, कोई भी आप जो कंपोनेंट बना रहे उससे मेल जोल खाता हुआ है कि नहीं, तो मेल जोल मेल उससे मिला हुआ होना चाहिए, मेल जोल खाता हुआ होना चाहिए, उसको बोलते हैं हम लोग, मतलब उससे अलग नहीं होना चाहिए डायमेंशन, उसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेसिबिलिटी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं, systematic errors are. Question number तेरह, सिस्टमेटिक एरर्स आर, ए है कंट्रोल कंट्रोलेबल एरर्स, बी है रैंडम एरर्स, सी है अनकंट्रोलेबल एरर्स, डी है नन ऑफ this. तो सिस्टमेटिक एरर्स को दो नाम से जानते हैं, एक कंट्रोलेबल एरर या सिस्टमेटिक एरर्स, नाम एक ही होता है। ठीक है, रैंडम एरर्स या स्टैटिक स्टैटिस्टिकल एरर्स इसका नाम होता है। तो दो तरह के एरर हैं, कंट्रोलेबल एरर और रैंडम सॉरी सिस्टमेटिक एरर या कंट्रोलेबल एरर इसको बोलते हैं, दो नाम इसके। और दूसरा एरर जो होता है रैंडम एरर या उसको बोलते हैं स्टैटिस्टिकल एरर बोलते हैं, उसको स्टैटिस्टिकली मतलब फाइंड करते हैं, फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं। When a series of repeated measurement that are made on a component under similar conditions are plotted, it follows log normal distribution, Weibull distribution, binomial distribution या Gaussian distribution. कह रहे when a series of repeated measurements that are made on a component under similar condition are plotted, it follows. ये जो है metrology and measuring instrument का या फिर मेजरमेंट का बेसिक है, सबसे बेसिक यही है। क्या करते हैं हम जब किसी कंपोनेंट का मेजरमेंट करते हैं तो सबको एक प्लाट करते हैं, मतलब प्लाटिंग करते हैं ग्राफ पर। जो ग्राफ पर प्लाटिंग करते हैं उसको हम लोग एक डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। आपने प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन शायद पढ़ा होगा, प्रायिकता बंटन, तो उसमें पढ़ा होगा। उसमें दो तीन दो तरह के, हालांकि कई तरह के होते हैं, लेकिन मेनली आपने पढ़ा होगा एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, और एक बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। तो वही नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन या गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन जिसको कहते हैं, वही हमारा यहाँ पे करेक्ट है। यही बेसिस होता है हमारा मेजरमेंट का मतलब कोई चीज़ जैसे हम मेजर सॉरी कोई कंपोनेंट बना रहे हैं तो वो हमारे एक्सेप्टेबल रेंज में है कि नहीं, ये डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पर ही कैलकुलेशन किया जाता है। इसका नाम जान लीजिए, दो नाम है, गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन या फिर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, दोनों नाम है, ठीक है। और इसी के आधार पे सारा कैलकुलेशन किया जाता है कि हमने खूब ज़्यादा कंपोनेंट बनाया तो उसमें कितने एक्सेप्टेबल लिमिट में हैं। ये आपके मतलब आपके अभी समझ से बाहर है और ये करना भी नहीं है आपको, बस जान लेना है, मैं बता दे रहा हूँ, जान लीजिए। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, random errors can be assessed. तो रैंडम एरर्स को भी को असेस्ड किया जा सकता है, कैसे, यानी कैसे कैलकुलेट किया जा सकता है या फिर कैसे हम उसको जान सकते हैं रैंडम एरर्स को, तो हमने पीछे अभी बताया ही है। इसका एक और नाम होता है स्टैटिस्टिकली, स्टैटिस्टिकल एरर्स भी कहते हैं, यानी स्टैटिस्टिकली हम लोग इसको असेस्ट कर सकते हैं रैंडम एरर्स को, जो कि अभी आपने वहाँ पे जो देखा, जो गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन अभी हमने पढ़ा, वही स्टैटिकल डिस्ट्रीब्यूशन था। उसी के आधार पे हम पता करते हैं एरर क्या है और कितना हमारा एक्सेप्टेबल लिमिट के अंदर है मेजरमेंट, ठीक है। या फिर कोई प्रोडक्ट बना भी रहे हैं तो प्रोडक्ट बनाते तो बहुत सारे प्रोडक्ट बनाएंगे एक साथ, तो ज़रूरी नहीं है सबका जो है डायमेंशन जो आप चाहते उतना ही होगा, उसमें माइनर डिफरेंस आएंगे ही। और यहाँ हम बात कर रहे हैं तो माइनर डिफरेंस की बात कर रहे हैं, ऐसा मत समझिएगा कि एक एम एम दो एम एम की बात किया जा रहा है, नहीं, zero point zero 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 two M M तक का बात किया जा रहा है, यहाँ तक कि इस, इससे कम भी जा सकते हैं, इसका रेंज माइक्रॉन तक हो सकता है, ठीक है। तो इसका आप लोग ख्याल रखेंगे। तो आज के लिए पूरा होता है, मिलेंगे आपसे मिलेंगे आपसे कभी फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।